देश का चौथा स्थान नाम पर ही है न्यूज, कवरिश करने जाने से पहले जान से मार देने की धमकी आए दिन मिलती रहती है पत्रकारिता करना इतना आसान नहीं, गरीबला चार आसाहाई लोगों की बातों को बुलंद करना आसान नहीं सच्ची पत्रकारिता करना इतना आसान नहीं कभी बालू माफिया, कभी भू माफिया, कभी लोहा माफिया, कभी कोईला माफियों से सच्ची पत्रकारिता करने पर धमकियों तक सुनना पड़ता है पत्रकारों को हर वक्त मत्थे पर कफन बांद कर रहना पड़ता है ना जाने कितनी पीड़ा को जहल कर पत्रकार बनना पड़ता है बस यूँ समझ ले खुद भूखा रहकर रोटी का खबर लिखना पड़ता है फिर भी लगतार पत्रकारों पर हमला बढ़ता जा रहा है अब तो पत्रकारों को पुलिस की भी धंगियां सुननी पड़ती हैं आज खबर संकलन के दौरान बंगाल पुलिस और आम लोगों के समक्षिश पंचेत पुलिस ने एक जवान ने पत्रकार को कैमरा के सामने यह तक कह डाला मेरे उपर काल मंडरा रहा है अब जो हो सो पुलिस वाले भी पत्रकार को धंगाने में पीछे ने हरता है यह साइद बहुत दुख की बात है आज लगातार पत्रकारों पर हमला होते जा रहा है जिसका कोई निदान नहीं निकल पा रहा है अज हमलोidd कहने को तो चौथा अस्तम्थ है अगर बास्तों में सरकार की और से पत्रकारों के लिए आखर क्या है कही से भी कुछ लेना देना नहीं है बस हम लोग मने अपना अपना तेल जलाकर अपना हर समस्याओं को छोड़कर हम लोग दूसरे के समस्याओं को उजागर करते हैं लेकिन फलसरूप हम लोगों को मिलता क्या है धमकिया मार यहां तक कि आप देख पा रहे हैं किस परकार से जोसर पुलिस ने बंगाल पुलिस और आम लोगों के शामने किस परकार से कह डाला कि आपको उपर काल मंड़ा रहा है लग रहा है इतने दिनों से हमने जो निस्पक्ष पत्रकारिता जो किया है जे ताक पत्रकारिता जो किया है साइध उसका फल मुझे बहुत जल्दी मिलने वाला है सच में मुझे भी कभी कभी ऐसा लगता है कि मेरे उपर काल मंड़ा रहा हूं मैं जिस परकार से पत्रकारिता कर रहा हूं मेरा गरीबी मेरा हालात मुझे लगता है मुझे इस परकार करने के अनुमती नहीं देता है बस आप लोगों का सहरा है आप लोगों का बिजवास है आ के अंदर सरकार हो, मुझे नियाय दिलाने के लिए क्या कर रहा है, धन्यवाद